तो सबसे पहले गाइस तो मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि अगर इन वीडियो पे जो है मिलियन में करोड़ में व्यूज़ आ सकते हैं तो आपके वीडियो पे क्यों नहीं व्यूज़ आ सकते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने इनका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स यहाँ पे चेक करता हूँ, देखता हूँ कि इनके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो क्या-क्या फिल हुआ है, इन्होंने क्या-क्या टाइटल में लिखा है, सब इसके बारे में पूरी पहले मैं आप लोगों को जानकारी देता हूँ। तो आप लोग ही, आप लोग क्या करते हैं, आप लोग केवल शॉर्ट वीडियो अपलोड करना जानते हैं, कैसे भी वो अपलोड हो जाए, यूट्यूब पे अपलोड हो जाए, उसके बाद में व्यूज़ आने लगे। अब क्या होता है उसके बाद में व्यूज़ आने के बाद में 10, 20, 50 या 100, 200 ऐसे करके आप लोगों के व्यूज़ आ जाते हैं। उसके बाद में वो वीडियो वैसे ही वहाँ पे रुक जाता है। क्या कारण है गाइस, क्यों आप लोगों का वीडियो रुक जाता है? गाइस कारण यही है इसका वीडियो रुकने का, क्योंकि आप लोग सही से इसका टाइटल नहीं लिखते हैं, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखना चाहिए वो आप लोग यहाँ पे नहीं फिल करते हैं। तो गाइस मैं आज आप लोगों को बता रहा हूँ कि हम बताएंगे आप लोगों को कि शॉर्ट वीडियो आप लोगों को कैसे अपलोड करना है और आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या-क्या फिल करना है और आप लोगों को शॉर्ट वीडियो पे कैसे थंबनेल लगाना है, इसकी पूरी जानकारी आज मैं आप लोगों को दूंगा। तो गाइस आप लोगों को क्या करना, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और <clears throat> अगर चैनल पे मेरे पहली बार आप लोग विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए गाइस मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले मैं गाइस आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैंने जहाँ इतने वीडियो यहाँ पे देखे हैं, सभी वीडियो में क्या होता है, थंबनेल कुछ अलग ही होता है और वीडियो कुछ अलग ही होता है। तो गाइस आप लोगों को क्या करना है, आप लोग जब वीडियो अपना शॉर्ट वीडियो जब आप लोग अपना एडिट करते हैं, काफ़ी लोग क्या करते हैं अपना शॉर्ट वीडियो एडिट ही नहीं करते हैं, वो क्या करते हैं ऐसे वीडियो बनाया और ऐसे ही क्या कर दिया, अपलोड कर दिया। तो उसके लिए मैं बताना चाहता हूँ गाइस, आप, आप लोग गाइस वी एन जो एक सॉफ्टवेयर आता है, वी एन से आप लोग एडिट कीजिए वहाँ पे, और आप भी थंबनेल वहाँ पे कोई भी दो सेकेंड का वहाँ पे अपना थंबनेल बना सकते हैं। और थंबनेल बनाने के बाद में गाइस आप जब वीडियो को अपलोड करते हैं वहाँ पे आपका ऑप्शन आता है थंबनेल फ्रंट साइज़ में आप क्या रखना चाहते हैं उसका ऑप्शन आता है, आप, आप वहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। और सेलेक्ट करने के बाद में वो आपका जब आप वीडियो अपलोड करेंगे तो कोई भी अब जब आपका वीडियो देखेगा तो वो वीडियो उस जो आपने वहाँ पे फ्रंट साइज़ में लगाया है आपको वो वीडियो वहाँ पे शो करेगा। तो इस प्रकार से गाइज अपना थंबनेल वहाँ से लगा सकते हैं। और मैं बता रहा हूँ आप लोग वीडियो जो शॉर्ट वीडियो है उसको एडिट ज़रूर कीजिए। एडिट करने से क्या होता है, वो उसकी क्रिएटिविटी जो होती है, इंगेज होती है, वो उसकी बढ़ जाती है। अगर आप लोगों का शॉर्ट वीडियो में कोई कहीं पे प्रॉब्लम आ गई है वीडियो बनाने में तो आप लोग उतना क्लिक करके उसको निकाल भी सकते हैं वहाँ से, और आप अपना वहाँ से थंबनेल भी जोड़ सकते हैं। तो गाइस ये बात रही गाइस आप लोगों की थंबनेल की। और अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जैसे कि थंबनेल जब हम लोग वीडियो को अपलोड करते हैं तब हमें क्या क्या करना चाहिए। हमको सबसे पहले अपने वीडियो अपलोड या क्रिएट और शॉर्ट वीडियो या अपलोड शॉर्ट वीडियो पे कहीं पे आप लोगों को जाके क्लिक करके वहाँ से क्या करना है, सबसे पहले आपका अपना वीडियो जो है, जो आपने वीडियो को बनाया है उस वीडियो को अपना सेलेक्ट करेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद में अब यहाँ पे क्या क्या करना है आपको गाइस, टाइटल लिखना है। टाइटल में क्या क्या लिखना है, टाइटल में गाइस आप लोगों को लिखना है जो जो कीवर्ड जो आप लोगों के जैसे टाइटल जिस पे आपने वीडियो बनाया है वो टाइटल लिख देंगे। टाइटल लिखने के बाद दो चार वर्ड क्या करेंगे, कीवर्ड में क्या करेंगे लगा देंगे। कौन कौन से कीवर्ड में लगाएंगे आपको देख लेना है। आ, मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, सबसे पहला जो कीवर्ड होता है वो short, दूसरा होता है shorts, उसके बाद में होता है आप लोगों का short video, उसके बाद में होता है यूट्यूब, उसके बाद में आता है आपका वन मिलियन। ऐसे करके आप कई सारे कीवर्ड लगा देंगे, टाइटल में ही अपने लगाएंगे। और टाइटल में कीवर्ड लगाने के बाद में अपना पूरा टाइटल को बाद में क्या कर लेना है, कॉपी वहाँ पे कर लेना है। और उस टाइटल को कॉपी करने के बाद में आप लोगों को वही टाइटल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा का पूरा पेस्ट कर देना है यहाँ पे है। तो ये गाइस टाइटल और डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपका फिल करने का तरीका रहा। आप लोग ऐसे अपना टाइटल और डिस्क्रिप्शन बॉक्स यहाँ पे फिल करना। उसके बाद में गाइस अब जब फिल कर देते हैं, फिल करने के बाद में आप हमेशा वीडियो को अपने अनलिस्टेड में अपलोड करना। वीडियो को हमने जैसे अनलिस्टेड में अपलोड कर दिया। अब गाइस वीडियो को अनलिस्टेड में अपलोड करने के बाद में अब आपको क्या करना है यहाँ पे, अब आपको अपने सही टाइम का इंतज़ार करना है। जैसे आप अगर शाम को वीडियो डाल रहे हैं, शाम को अपलोड कर रहे हैं वीडियो तीन चार पाँच बजे या मॉर्निंग में अपलोड कर रहे हैं, तो गाइस क्या करना है आपको उसी टाइम का वेट करना है। और उसके बाद में जो वीडियो हमारा अनलिस्टेड है उस वीडियो को क्या करना है, अनलिस्टेड है जो उसको हमें जैसे चार बजे अब जब वीडियो अपना पब्लिश करते हैं तो उसी टाइम में आपको वीडियो अपना पब्लिश कर देना है। और पब्लिश करने के बाद में आपको क्या करना है, पब्लिश हो तो हो गया, उसके बाद में हमें गाइस जब तक गाइस अपने वीडियो की रीच नहीं मिलती है अच्छी खासी तब तक क्या होता है वो वीडियो आगे नहीं बढ़ता। इसलिए गाइस क्या करना है, अगर आप लोगों के पास दो चार फ़ोन हैं या मतलब आपके फ़ोन में दो चार जीमेल आईडी बनी हुई है, आईडी काफ़ी बनी हुई है, तो वहाँ से अपना फुल फुल वीडियो वॉच कर लेना है। और फुल फुल वीडियो वॉच करने के बाद में आप लोगों को वहाँ पे क्या करना है, एक लाइक कर देना है और लाइक करने के बाद में एक प्यारा सा वहाँ पे कमेंट कर देना है। इतना करने के बाद वीडियो को वहाँ पे छोड़ देना है। अगर आपके फ़ोन में चार पांच आईडी हैं तो आप इतना वहाँ से कर सकते हैं। और करने के बाद में गाइस जब आपके वीडियो की रीच अच्छी वहाँ पे हो जाती है उसके बाद में आपका वीडियो भी आगे बढ़ने लगता है। और आगे जब रील में आपका वीडियो जाके वहाँ पे फंस जाता है तो वहाँ से अच्छे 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 खासे व्यूज़ और सब्सक्राइबर सब वहाँ से आपको आने लगते हैं। और उसके बाद में गाइस क्या होता है, आपका वीडियो फिर आगे अगर कहीं रुक गया जाके तो गाइस फिर क्या करना है, आपको और दो चार वहाँ पे कीवर्ड जोड़ देना है। और कीवर्ड जोड़ने के बाद में क्या होता है, आपका वीडियो फिर से रैंक करना स्टार्ट कर देता है। तो गाइस आप लोगों का अगर वीडियो वहाँ पे रुक जाता है तो उसमें कीवर्ड और एक दो कीवर्ड हटा के और दो चार कीवर्ड और वहाँ पे ऐड कर देना है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और हमारा टाइटल में भी ऐड कर देना आप लोगों को है। इतना सब करने के बाद में गाइस फिर आप लोग क्या करेंगे, अपने वीडियो को वहाँ से छोड़ देंगे। अब वीडियो जब छोड़ देंगे वीडियो तो उसके बाद में गाइस अब आप लोगों को एक दिन के बाद देखना है वीडियो पे कितने व्यूज़ आए हैं। और आप लोगों को बार बार वीडियो को नहीं देखना, ये नहीं हमने अपलोड कर दिया उसके एक घंटे बाद देख रहे हैं, पाँच मिनट बाद देख रहे हैं, दस मिनट बाद देख रहे हैं, ये नहीं करना है। आप लोगों को वीडियो कम से कम एक दिन के बाद अपना वीडियो देखना है। और आप बता रहे हैं आप लोगों को जिस वीडियो से आप अपना वीडियो अपलोड करते हैं, जिस आईडी से, जिस जीमेल आईडी से, उससे अपना वीडियो वॉच नहीं करना। इससे क्या होता है गाइस, जब अपना वीडियो वो यहाँ पे वॉच करते हैं तो उसकी इंगेजिंग जो है वो डाउन होने लगती है। इसलिए आपको उस फ़ोन से वीडियो, उस आईडी से वीडियो अपना वॉच नहीं करना है। आप दूसरी जीमेल आईडी ओपन कर लीजिए, वहाँ पे उससे अपना वीडियो वॉच करते रहिए। तो उम्मीद है गाइस ये शॉर्ट वीडियो जो है अपलोड करने की विधि और आप लोगों को मैंने बताया कि इस, इस पे views कैसे आ सकते हैं। इस प्रकार से अगर वीडियो आप अपलोड करेंगे तो गाइस आपके views करोड़ों में, मिलियंस में आपके जा सकते हैं यहाँ पे। तो उम्मीद है ये पूरी जानकारी गाइस आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को कुछ जानकारी पसंद आई है तो गाइस आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, और अगर मेरे चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है ताकि आप लोगों को ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड होते रहें। तो चलिए गाइस आप लोगों को मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।